बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने उंगली करी थी संसद की तरफ़ कि संसद में घुसे और यहाँ अंधभक्त की नेता संसद से भाग करके उधर उल्टा जा रही हैं।
हम्म।
यानी राज्यसभा से इस्तीफा दे दिया सुश्री मायावती जी। बाबा साहब ने कहा था कि प्लेटफॉर्म है संसद, वहाँ से बात उठाओ और अंधभक्त की नेता संसद से भाग गई। जिन दलितों को मंदिर में प्रवेश नहीं मिलता, प्रताड़ित होते हैं, मैं समझता हूँ कि और उनको पिटाई होना चाहिए दलितों के।
किसकी पिटाई होनी चाहिए? कौन पीटेगा?
तो जो पीटने वाले हैं, जब सवर्ण नहीं चाहते कि दलित मंदिर में जाएँ और हिंदू बने तो ज़बरदस्ती क्यों जा रहे हैं? जहाँ सम्मान नहीं मिल रहा है वहाँ लात खाने क्यों जा रहे हैं?
ऐसे वास्तविकता में दलित हिंदू हैं।
देखिए, ऐसा है कि हिंदू शब्द ही कहीं भी वेद और पुराण में नहीं है और हिंदू शब्द तो अठारहवीं शताब्दी शताब्दी में आया है। पता नहीं हिंदू का क्या मतलब होता है। या तो यहाँ पर मनुवादी हैं या तो आदिवा मूल निवासी हैं। ये शुरू कास्ट के लोग लड़ लेते हैं कुछ हद तक।
ओबीसी नहीं लड़।
वो भी कहाँ लड़ता हो, अखंड भारत पंद्रह साल में हो जाएगा, तो ये भावनात्मक बात है ना।
हाँ। पूरा अफ़गानिस्तान पाकिस्तान सब भारत में आ जाएगा। एक तरफ़ बिहार के शेखपुरा में इस तरह का पंचायत का फरमान आता है कि दलित समाज के लोग यज्ञ में शामिल ना हो, अनुसूचित जाति के लोग। और इधर उदित राज जी हैं, राष्ट्रीय परिसंघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, all India S C S T employees association के, और कांग्रेस के नेता हैं, पूर्व सांसद हैं। इन्होंने ट्वीट करके लिखा है, दिल्ली विश्वविद्यालय में कुल इक्यानवे कॉलेज हैं जिनमें एक भी दलित प्रिंसिपल नहीं है। वोट के लिए ही दलित हिंदू हैं, कभी कभार भागीदारी के लिए भी हिंदू मान लिया करो भाई। सर, एक तरफ़ यज्ञ में दलित को हिंदू नहीं माना जा रहा है, उनको कह रहा है कि चंदा दे दो, चंदा ले लिया, मिट्टी विट्टी सब जमा करवाया दलितों से, बिहार की घटना है। दलित हिंदू हैं,
दलित हिंदू हैं, मुसलमानों से लड़ाने का मामला आता है, जब वोट लेने का मामला आता है तब हिंदू हैं, बाकी हिंदू नहीं हैं। और जिन दलितों को मंदिर में प्रवेश नहीं मिलता, प्रताड़ित होते हैं, मैं समझता हूँ कि और उनको पिटाई होना चाहिए दलितों के।
किसकी पिटाई होनी चाहिए? कौन पीटेगा?
तो जो पीटने वाले हैं, जब सवर्ण नहीं चाहते कि दलित मंदिर में जाएँ और हिंदू बने तो ज़बरदस्ती क्यों जा रहे हैं? बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की जो 22 प्रतिज्ञाएँ हैं उसको पढ़ें। खाते डॉक्टर अंबेडकर का है और गाते किसी और का है। तो जो जगह जगह पर मंदिरों में प्रवेश वर्जित है, पूजा पाठ में भाग नहीं ले सकते हैं तो इनमें जागृति तो कम से कम पैदा होना चाहिए कि जहाँ सम्मान नहीं मिल रहा है, वहाँ लात खाने क्यों जा रहे हैं?
हम्म। हम्म
दूसरी बात है कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में अब पर्याप्त संख्या में प्रोफेसर्स हो चुके हैं और बहुत पर्याप्त एस सी एस टी के।
हम्म।
लेकिन जब प्रिंसिपल रिजर्वेशन है नहीं प्रिंसिपल के पोस्ट पर, एक चंडीगढ़ हाई कोर्ट का जजमेंट था, गलत जजमेंट है तो सिंगल पोस्ट माना जाती है। तो अगर रिजर्वेशन न होता तो अभी भी दलित गुलाम रहते इस देश में। उदाहरण के सबसे अच्छा उदाहरण इक्यानवे कॉलेज जो दिल्ली विश्वविद्यालय के हैं, उन्हीं से लिया जा सकता है कि आरक्षण नहीं है पर्याप्त मात्रा में professor, associate professor S C S T के हैं, लेकिन प्रिंसिपल कभी नहीं बने। सौ साल के इतिहास में एक अपवाद के लिए एक प्रिंसिपल बनाया था। उसके बाद में वर्तमान में इक्यानवे कॉलेजेज हैं, प्रिंसिपल एक नहीं है। लेकिन जब वोट लेना होगा और मुसलमानों से लड़ाना होगा, तब तो हिंदू बना लेंगे इनको। जब भागीदारी या सम्मान देने की बात होती है, संसाधनों में हिस्सेदारी देने की बात होती है तो तब तो अछूत हैं।
अभी तो हैदराबाद मामले में बोल रहे हैं कि नागराजू की हत्या हुई, नागराजू हिंदू था, सुल्ताना का जो प्रेम और प्रेम विवाह हुआ था उसमें तो दलित को हिंदू मान रहे लोग, जगा रहे हैं कि जागो, क्योंकि मामला मुस्लिम।
तो वहाँ जब भी तो कह रहा मुसलमानों के खिलाफ यानी ध्रुवीकरण करना है, वोट लेना है, तभी हिंदू बनाते हैं।
हम्म।
लेकिन खाना पीना है, शादी विवाह है और खाली पदों के ऊपर भर्ती की बात है, रिजर्वेशन भरने की बात है और अवसर देने की बात है, तब वो हिंदू नहीं रहते।
ऐसे वास्तविकता में दलित हिंदू हैं।
देखिए ऐसा है कि हिंदू शब्द ही कहीं भी वेद और पुराण में नहीं है, और हिंदू शब्द तो अठारहवीं शताब्दी शताब्दी में आया है। पता नहीं हिंदू का क्या मतलब होता है। या तो यहाँ पर मनुवादी हैं या तो आदिवा मूल निवासी हैं, अगर देखा जाए तो। लेकिन चूँकि अब हिंदू कहने लगे हैं, लेकिन इनके किसी पुराणों में, वेदों में कहीं हिंदू शब्द का इस्तेमाल नहीं है।
सेंट्रल यूनिवर्सिटी की भी बात होती है, वहाँ प्रोफेसर हैं।
सेंट्रल यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं और एस सी एस टी के तो लोग हैं भी, ओ बी सी की ज़ीरो हैं। एस सी एस टी के लोग मेरा ख्याल है कि चार या पाँच परसेंट शेड्यूल कास्ट के प्रोफेसर हैं, होना चाहिए सोलह परसेंट, दो या तीन परसेंट, तीन या तीन परसेंट शेड्यूल ट्राइब के हैं, ओ बी सी ज़ीरो है।
हाँ वही।
ओबीसी ज़ीरो क्यों है सर?
ओबीसी ज़ीरो इसलिए है कि उन्नीस सौ बानवे में जो आरक्षण लागू हुआ, वो देर से लागू हुआ मन, मंडल कमीशन में देर से।
मंडल कमीशन।
और दूसरी बात है ओबीसी ज़्यादा व्यस्त है उसमें मंदिर बनाने में, मठ बनाने में या जाति राजनीति में व्यस्त है, सामाजिक लड़ाई में ओबीसी नहीं के बराबर है, नहीं के बराबर। जैसे सारी आरक्षण की लड़ाई दलित लड़ता है, आदिवासी भी नहीं लड़ता, ओबीसी भी नहीं लड़ता। और जंतर मंतर पर हुआ, धरना प्रदर्शन हुआ, पार्लियामेंट में बात उठाने की बात, हालाँकि मरे हुए सांसद हैं एस सी एस टी के भी, लेकिन जो भी कुछ है समाज की जागृति, खासतौर से कर्मचारी अधिकारी हैं, इनका रिप्रेजेंटेशन, जागृति और में का प्रभाव रहता है, कुछ दबाव बना रहता है। कमेटियाँ भी हैं, एससी कमीशन भी है, parliamentary standing committee on the welfare of S C S T है। तो कुल मिला के एक माहौल पहले से बना हुआ जिसके वजह से एस सी एस टी ये शुरू कास्ट के लोग लड़ लेते हैं कुछ हद तक।
ओबीसी नहीं लड़।
ओबीसी कहाँ लड़ता उस ओबीसी का
सर आप भी बीजेपी में रहे सर, सांसद रहे, लेकिन दलितों के मुद्दे पर लगातार आप बोलते रहे लोकसभा में। अभी आपकी जगह सांसद हैं हंसराज हंस, जो कलाकार हैं, गायक हैं, कभी तो किसी मुद्दे पे, दलित के मुद्दे पे नहीं बोलते, ऐसे ही बाकी सांसद हैं।
नहीं, व्यक्ति का नाम लेना ठीक नहीं है, लेकिन हमारा जो दलित समाज भी है, ये भी अंधभक्त हैं।
हम्म।
जैसे मोदी के अंधभक्त थे, यहाँ तक बहुजन के अंधभक्त थे। अब अंधभक्ति से निकले, वो जातिवाद भयंकर यहाँ भी है। मैं उस सोलहवीं लोकसभा में था तो 400-500 बार मैं संसद में अपनी बात रखा था, तो अढ़ाई तीन सौ बार तो मैं एस सी एस टी के बारे में, रिजर्वेशन के बारे में, ओबीसी के बारे में रखा। रखना चाहिए जब जिसकी आबादी इतना अस्सी परसेंट है, पचासी परसेंट है, तो फिर कहा जाता था अरे ये तो बीजेपी में चले गए।
हम्म हम्म।
और उधर सत्रहवीं लोकसभा में मैं नहीं गया हूँ, तीन साल हो गया, एक एमपी का कोई बयान नहीं आया। तो केवल एक एमपी के क्या, ये मर्द ये मरे हुए हैं, ये डरते हैं, ये नहीं कर सकते। तो अगर मैंने बोला होता तो मुझे तो उपराष्ट्रपति बनाने का भी आ, आ, पूरा तैयारी थी, मुझे मिनिस्टर भी बनाने की पूरी तैयारी थी, सारी तैयारी थी हमारे लिए, लेकिन बीच बीच में बोल देता था। तो इस तरह वो बीजेपी और मोदी जी नाराज़ हुआ करते थे। लेकिन हालत है कि एक तरफ वो नाराज़ और दूसरी तरफ
समाज।
अंधभक्त अंधभक्त और मूर्ख लोग कि बहुजन हम राज करेंगे राज करेंगे, जो राज था वो चला जा रहा है, उसका ध्यान नहीं दिया कभी। वो जा रहा उसका ध्यान नहीं दिया, निजीकरण हो रहा उसका कभी प्रोटेस्ट नहीं किया। और सबसे बड़ी बात है कि बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने अंगुली करी थी संसद की तरफ़ कि संसद में घुसे और यहाँ अंधभक्त की नेता संसद से भाग करके उधर उल्टा जा रही हैं।
हम्म।
यानी राज्यसभा से इस्तीफा दे दिया सुश्री मायावती जी। बाबा साहब ने कहा था कि प्लेटफॉर्म है संसद, वहाँ से बात उठाओ और अंधभक्त की नेता संसद से भाग गई।
तो मायावती जी बोली कि हमको बोलने का मौका नहीं दिया जा रहा है।
अरे तो बोलने का मौका न दिया जाए तो इसका मतलब कि एक सौ इकतीस सद एम पी हैं, सब सब भाग जाए। मुझे भी वो बोलने का मौका नहीं दिया जाता था, रोक दिया जाता था। रोक दिया जाता था, सेंटेंस काट दिया जाता था। बोलने के पहले स्पीकर, अरे भाई इस पर न बोलिए, उस न बोले तो इसका मतलब सारे के सारे भाग आना चाहिए। अगर यही लॉजिक है, यही तर्क है तो।
तो क्यों कमज़ोर हो गया बहुजन आंदोलन? का दलित बहुजन तो बोलने का फ़ायदा नहीं, ओबीसी लड़ते नहीं, वो तो परशुराम।
बहुजन का मतलब ही नहीं होता और बिना वजह इसी शब्द का इस्तेमाल, या तो बहुजन कहो या तो जब दलित कह रहे हो तो एक अलग, बहुजन में तो दलित आ भी जाता।
हम्म।
कौन सा बुद्धिजीवी हमारे देश में दलित बहुजन इस्तेमाल कर रहे हैं, दोनों साथ कर रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ।
अरे मुझे आश्चर्य होता है कि दलित बहुजन, अरे भाई बहुजन में तो पचासी परसेंट आ गए, तो जब बहुजन कर दिए तो उसमें दलित आ ही गया।
नहीं, इसमें ये इसलिए बोला गया कि दलित तो लड़ते हैं, बहुजन अगर बोलते हैं तो ओबीसी नहीं लड़ते हैं। तो दलित आंदोलन है कमज़ोर नहीं है सर देश में?
नहीं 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 दलित बहुजन दोनों साथ तो नहीं बोला जा सकता।
नहीं, साथ नहीं बोल सकते।
बहुजन में तो दलित आता है ना।
बहु ये कह सकते हैं कि बहुजनों में दलित लड़ाकू कम।
हाँ लेकिन शुरू का सामाजिक बाबा साहब का प्रभाव है, सामाजिक आंदोलनों का प्रभाव, आरक्षण का बहुत बड़ा प्रभाव है। देश सबका है, भागीदारी की बात होनी चाहिए। तो भागीदारी की बात जो है व्यवहारिक है, किया जा सकता है, हुआ है, जो हुआ है, जो संभव है, जो किया जा सकता है उसकी बात करें।
हम्म।
भावनात्मक की बात की अखंड भारत पंद्रह साल में हो जाएगा तो ये भावनात्मक बात है ना।
हाँ। पूरा अफ़गानिस्तान पाकिस्तान सब भारत में आ जाएगा।
नहीं नहीं वही कह रहे नहीं, ये ये भावनात्मक बात है, तो ऐसी भावनात्मक बातें यहाँ पैदा करी गई।
हम्म। ओ
तो व्यवहारिकता की बात तो करो भाई, हमारी इतना भागीदारी, हमारा शेयर दे दो, सुप्रीम जुडिशरी में दे दो, मीडिया में दो, और एक्सपोर्ट इम्पोर्ट में दो, यूनिवर्सिटी में दो, वीसी भी बनाओ, ये ये तो जायज़ बातें हैं।
तो आपको जातिवादी कहेंगे लोग। आप दलित की बात करते हैं, आरक्षण की बात करते हैं। आज तो बहुत तरक्की कर गया देश, जात की कहीं जगह नहीं है।
ये ये इस तरह के लोग बोलते हैं।
अब नहीं, वो तो बाबा साहब को भी अभी तक तक दलितों का नेता मानते रहे हैं तो क्या किया जाए? भले मैं बोलूँ या ना बोलूँ, हमारा स्थान तो रहेगा वही, दलित का दलित ही रहेगा।
हम्म।
हर आदमी अपने जाति के कटघरे में ही है इस देश में।
हम्म।
जो बोलता उसको कह देते, जो नहीं बोलता ना कहते, जो उसकी जो जिसकी कोई आइडेंटिटी नहीं, आवाज़ नहीं तो नहीं कहते, लेकिन सब तो अपने जात के खांचे में ही है ना भाई।
जी। ठीक है। तो उदित राज जी थे, इन्होंने कहा कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में कुल इक्यानवे कॉलेजेस हैं, लेकिन उन कॉलेजों में एक भी दलित प्रिंसिपल नहीं है। प्रोफेसर तो हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, लेकिन प्रिंसिपल नहीं है, पॉलिसी मेकर नहीं है। तो आपका क्या करना है, इन जो बातचीत हुई इनसे उस पर पूरी प्रतिक्रिया अपनी कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। फेसबुक पे वीडियो देख रहे हैं, पेज को लाइक फॉलो नहीं किए तो कर लीजिए। यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं, सब्सक्राइबर नहीं है तो घंटी बजा कीजिए। जय भीम, जय भारत।